हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है simar ki kitchen में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गेहूं के आटे का सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक की रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। बनाते हैं, देरी ना करते हुए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके लिए हम पहले केक टिन को ग्रीस कर लेंगे। जिस बर्तन में आपने केक को पकाना है वो बर्तन को अच्छे से ग्रीस कर लें, घी लगाकर। कोशिश करें नीचे से वो फ्लैट हो। ये देखिए अच्छे से हमने ग्रीस कर लिया ताकि हमारा केक है जो आसानी से बाहर आए। अब आपके पास अगर बटर पेपर है तो आप बटर पेपर, नहीं तो आप एक चम्मच सूखा आटा डालकर इसे हम अच्छे से डस्ट कर लेंगे हर जगह पर। ये देखिए अच्छे से ये कोट हो चुका है। अब जो एक्स्ट्रा आटा होगा हम उसे निकाल देंगे। और दूसरी तरफ हम एक कढ़ाई लेंगे पुरानी सी, उसके अंदर डालेंगे हम नमक। ये नमक मैं पहले यूज़ कर चुकी हूँ, ये थोड़ा सा कलर इसका इसलिए चेंज है। अब इसका नमक को हम सारी तरफ फैला देंगे और इसके अंदर एक स्टैंड रखेंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो ऐसे आप एक कोई कटोरी ले सकते हो। ऐसे रख कर हम इसे दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से हीट होने के लिए रख देंगे। उतनी देर हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। और एक मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे आधी कटोरी refinedoil. आप कोई भी घी यूज़ करिए, लेकिन पर इसमें किसी में स्मेल नहीं होनी चाहिए, ऐसा ही घी यूज़ करिए। अब इसमें हम डाल देंगे आधी कटोरी से थोड़ी सी कम दही, बिल्कुल फ्रेश दही लेंगे। और यहाँ मैं डाल रही हूँ आधी कटोरी पीसी हुई चीनी। इसको डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी जो चीनी है अच्छे से, बिल्कुल वैसे तो ये बिल्कुल पाउडर है, जल्दी से मिक्स हो जाएगी, लेकिन पर हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि दही हमारी चीनी और घी अच्छे से मिक्स हो जाए, एक स्मूथ सा बैटर बन जाए। ये देखिए बिल्कुल ही स्मूथ होना चाहिए। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे गेहूं का आटा एक कटोरी।
आप आटे की जगह मैदा भी ले सकते हो, लेकिन पर आटा लीजिए चाहे मैदा, लेकिन उसे अच्छे से छान कर लीजिए।
तभी हमारा केक है जो अच्छे से फूलेगा और अच्छा बनेगा। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच baking powder और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधी से कम चम्मच baking soda. इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक ही डायरेक्शन पे हम इसे चलाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे एक ही डायरेक्शन में ताकि इसमें हवा भर जाए और हमारा जो केक है अच्छे से फूले। हम इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे विस्कर की मदद से। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप दूध, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। ये देखिए, और इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे।
एक स्मूथ सा डो बनाकर तैयार कर लेंगे ताकि बिल्कुल भी इसमें कोई भी क्रैक ना ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट हमारा जो डो है बनकर तैयार हो चुका है। एक मिनट के लिए और हम इसे फेंट लेंगे। आप जितना इसे फेंटेंगे उतना ही आपका केक है जो अच्छा बनेगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े हुए कटे हुए बादाम। ये देखिए, बादाम मैंने ले लिए। इसके अंदर हम आधा चम्मच गेहूँ का आटा डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे इसके अंदर डाल देंगे ताकि बादाम है जो एक साइड जाकर बैठे नहीं इसके तले में। अगर आटा थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा हो आपको तो आप छान कर भी ले सकते हो। और इसे हम लगातार एक मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अगर आपको बैटर थोड़ा सा भी थिक लग रहा हो तो उसके अंदर एक या दो चम्मच दूध और डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मुझे थोड़ा सा बैटर गाढ़ा लग रहा था इसलिए मैंने डाल दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप थोड़ा सा भी ज़्यादा बैटर है जो पतला कर देंगे उसे पकने में काफ़ी टाइम लगेगा। अब इसे हम इसमें डाल देंगे। बैटर हमने सारा डाल दिया। अब इसको हम थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि इसमें जो भी एयर बबल्स होंगे वो सेट हो जाएंगे और अच्छे से ऊपर से भी ये सेट हो जाएगा। और मैं यहाँ थोड़े से ले रही हूँ बादाम कटे हुए बिल्कुल बारीक बारीक। इसके ऊपर से हम इसे अच्छे से गार्निश कर लेंगे ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। ये देखिए, हमने सारे डाल दिए। हमारी कढ़ाई है जो अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसके अंदर सेंटर में हम रख देंगे अपने इस बर्तन को और इसे हम 40 से 50 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे और बिल्कुल भी इसे खोलेंगे नहीं, चेक नहीं करेंगे। अगर बार बार आप खोलोगे तो हमारा जो केक है वो अच्छा नहीं बनेगा। 45 मिनट के बाद आप देखेंगे बर्तन उतार कर कि हमारा जो केक है अच्छे से पक चुका है। इसके अंदर हम एक टूथपिक को डालेंगे, सेंटर में ही डालेंगे और ये देखिए बिल्कुल क्लियर निकला है। इसका मतलब हमारा जो केक है अच्छे से पक चुका है।
जब भी आप चेक करो तो सेंटर से करिए, क्योंकि सेंटर से पकने में टाइम लगता है। अब इसको हम साइड से अच्छे से चाकू की मदद से किनारों को निकाल लेंगे और एक प्लेट रखेंगे इसके ऊपर और इसे उल्टा कर देंगे और हल्का से इसे टैप करेंगे तो हमारा केक है जो आसानी से बाहर आ जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल भी किसी में किसी तरह का कोई क्रैक नहीं है, कहीं से टूटा नहीं हुआ। हमारा केक है जो अच्छे से बनकर तैयार है। अब इसको हम काट के दिखाएंगे। आप देखिए ये कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हो चुका है हमारा हेल्दी सा गेहूं के आटे का केक।
जितना ये देखने में टेस्टी लग रहा है, उतना ही खाने में भी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।
है ना बिल्कुल जालीदार, ये देखिए अंदर की इसकी जाली देखिए कितनी अच्छी बनी है। सॉफ्ट देखिए ये कितना स्पॉन्ज की तरह सॉफ्ट है।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you.